एक लंबे वीकेंड के बाद हम लौटे हैं। आई होप आपकी होली अच्छी रही है। बट uh, ज़रा बताइए क्या कुछ हुआ last week and of course कल मंडे जब हम बंद थे।
अच्छा एक्शन है, कोई ऐसी खराबी की बात नहीं है।
Okay.
रिकॉर्ड हाइज पर ग्लोबल markets हैं, हमारे बाजार भी रिकॉर्ड हाई पर हैं। वहां से हमने देखा है कि थोड़ी मुनाफा वसूली आपको पिछले दो दिनों में देखी है। तो फ्राइडे शाम का एक्शन थोड़ा मुनाफा वसूली था वाला था अमेरिकी बाजारों में, और फिर कल शाम एक बार फिर से हमने थोड़ी गिरावट आती हुई देखी। गिरावट को कोई ऐसा बड़ा ट्रिगर नहीं था और कोई ऐसी बड़ी भी गिरावट नहीं आई है। अगर आप दो दिन में देखें तो करीब साढ़े चार सौ अंक डाउ फिसला है, तीन सौ अंक हमने शुक्रवार को फिसलते हुए देखा था, कल शाम करीब एक सौ साठ अंक फिसला है। तो रिकॉर्ड हाई से थोड़ी मुनाफा वसूली वहां पर आती हुई दिखी है। थोड़े नर्म संकेत आप कह सकते हैं आज सुबह ग्लोबल markets के आ रहे हैं, बट ऐसा कोई भारी गिरावट नहीं आई है और भारी गिरावट को कोई ट्रिगर भी सामने नहीं निकल कर आया। इनफैक्ट नैस्डैक तो हल्का पॉजिटिव ही था शुक्रवार के दिन। आ, कल ज़रूर पचास अंकों की गिरावट आपने नैस्डैक में देखी है। S and P five hundred एक चौथाई परसेंट गिरा था, बट इसके सामने जो उनका ब्रॉडर market इंडेक्स है रसल टू थाउजेंड, वो आपके लिए पॉजिटिव टेरिटरी में बंद हुआ है। तो ऐसी कोई परेशानी वाली बात वहां पर आती हुई नहीं दिखी है। इनफैक्ट अगर आप देखें Nvidia यहाँ पर नए रिकॉर्ड्स बनते हुए दिख रहे हैं, कल भी नए रिकॉर्ड बनते हुए दिखा है। बाकी सेमीकंडक्टर शेयर्स में भी ठीक ठाक एक्शन आपको आते हुए दिखा था। बोइंग इस पर रखनी है नजर क्योंकि इसके CEO ने इस्तीफा दे दिया और इस्तीफे की खबर के बाद शेयर आपका सवा परसेंट ऊपर ही रहा। पोस्ट market ट्रेडिंग में भी कोई ऐसा बड़ा इंपैक्ट यहाँ पर नहीं आया है, तो वहां पर थोड़ा एक्शन है। एयरलाइन शेयर्स में जरूर थोड़ी गिरावट थी, बट बोइंग का शेयर आपके लिए पॉजिटिव होते हुए दिखा। एनर्जी शेयर्स में आपने कल खरीदारी आती देखी है, तो कोई ऐसी बड़ी परेशानी वाली बात नहीं थी और ऐसा कोई बड़ी परेशानी वाला सेशन भी नहीं था। दो दिन से थोड़ा हल्का ऊंचाई से जरूर आपको डाउ होते हुए दिखा है। दस साल की बॉन्ड यील्ड यहाँ पर हल्की बढ़त हुई है, <clears throat> 4.25% के पास है, तो वहां से आप कह सकते हैं थोड़ा बाजार में प्रेशर आते हुए दिखा है, बट अगेन ऐसी कोई कंसर्न वाली बात नहीं है। आ, कुछ ब्रोकरेज रिपोर्ट्स निकल कर आए हैं। Oppenheimer, इन्होंने S and P 500 का टारगेट बढ़ाकर अब साढ़े पाँच हज़ार कर दिया है इस साल के लिए, बट उसके सामने UBS की रिपोर्ट आई है जो कह रही है कि इस साल अब उन्हें नहीं लगता कि इन लेवल से S and P 500 और ऊपर जाएगा, तो उन्हें लगता है कि इन्हीं लेवल्स के आसपास बाजार रहेगा, तो यहाँ से फ्लैट रिटर्न्स का अनुमान UBS लेकर चल रहा है। उसके सामने मॉर्गन स्टैनली की एक रिपोर्ट आई है जहां पर बात चल रही है कि क्या असल में इस साल तीन रेट कट होंगे, शायद दो रेट कट या एक रेट कट भी हो सकते हैं। मॉर्गन स्टैनली कह रहा है कि उनका मानना है कि इस साल चार रेट कट्स होने वाले हैं, तो उनकी भी एक कॉन्फिडेंस बढ़ाने वाली रिपोर्ट आई है। तो अलग अलग तरह की रिपोर्ट इस समय बाजार पर आ रही है। रिकॉर्ड हाई पर market है, वहां से हल्का फुल्का आपको एक्शन बनते हुए दिख रहा है। पिछले हफ्ते की बात करें तो बहुत ही बढ़िया हफ्ता था अमेरिकी बाजारों के लिए। दो परसेंट आपके लिए डाउ बंद हुआ था। तीन सौ अंक की फ्राइडे की गिरावट के बावजूद हफ्ते दर हफ्ते दो परसेंट की बढ़त देखी है। सवा दो परसेंट आपके लिए S and P five hundred ऊपर था और तीन परसेंट नैस्डैक ऊपर लगा है। और पिछले कुछ हफ्तों से अच्छा एक्शन जो अमेरिकी बाजारों में था ये आपको बरकरार दिखा है। इसके अलावा करेंसी कमोडिटी स्पेस की बात करें तो डॉलर इंडेक्स में फ्राइडे को बड़ा एक्शन आपने जरूर आते हुए देखा था। एक सौ चार के आसपास है, फिलहाल एक सौ चार के थोड़ा नीचे है। कच्चे तेल की चार दिनों की गिरावट पर आपने ब्रेक लगती हुई देखी है, छियासी डॉलर के पास है। रूस में ऑयल उत्पादन पर कंसर्न्स जग रहे हैं क्योंकि यूक्रेन के लगातार उनकी रिफाइनरीज पर अटैक हो रहे हैं। गाजा सीज फायर पर अभी तक कुछ क्लैरिटी नहीं आती हुई दिखी है, तो वो एक फैक्टर है। सोने में सपाट कारोबार रहा है, बेस मेटल्स भी ज़्यादातर दायरे में ही रहे थे।
इस हफ्ते की बात करें तो ऑफकोर्स मंडे निकल गया है, बट इस हफ्ते और भी अहम डेटा आने वाला है। यूएस और यूके के जीडीपी डेटा आएंगे, यूएस का पर्सनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर डेटा आएगा जिसे फेड काफ़ी क्लोजली ट्रैक करता है अपनी पॉलिसी के लिए। कंज्यूमर कॉन्फिडेंस और कंज्यूमर सेंटिमेंट डेटा ये दोनों भी आने वाले हैं यूएस में। और इसके अलावा जेरोम पावेल साहब पब्लिक भाषण देंगे, फेड पॉलिसी के बाद उनका पहला पब्लिक भाषण होगा और कई और सदस्य इस पूरे हफ्ते भाषण देने वाले हैं। तो क्या एग्जैक्टली तीन रेट कट होंगे, तीन से ज़्यादा, तीन से कम? फेड के सदस्य अब थोड़ा ओपनली इसके बारे में टिप्पणी दे पाएंगे, तो उस पर भी बाजार की नजर रहेगी। एक्शन पैक्ड हफ्ता रहना चाहिए, ट्रंकेटेड वीक है Global Markets के लिए क्योंकि फ्राइडे सबके लिए लगातार छुट्टी ही रहेगी, बट एक्शन होना चाहिए इस पूरे हफ्ते बाजार में।
चलिए, छोटा हफ्ता बड़ा एक्शन बनता हुआ यहाँ पर दिखाई दे रहा।